बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायक़ को बिल्कुल। तो आज की Recipe इतनी मज़े की और हैरान कुन है, जैसे जैसे Recipe आगे बढ़ेगी आपको मज़ा आता जाएगा और एंड पे आप कहेंगे कि सुभान अल्लाह। हमें चाहिए यहाँ पे आटे का एक पेड़ा नॉर्मल से साइज़ का, और उसको आपने क्या करना है, थोड़ा सा खुश्का डाल के टेबल पे आपने इसकी एक roti बेल लेनी है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें इनाम होता है। तो बारीक सी एक roti बेल लेंगे, उसके बाद प्यारा सा पैन लेंगे, उसमें ढेर सारा पानी ऐड कर देंगे, फ्लेम को हाई कर देंगे ताकि ये अच्छे से गर्म हो जाए। और जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा, बबल्स आना शुरू हो जाएंगे, तब आपने roti को इसके अंदर ऐड कर देना है, डाल देना है और फिर आपने इसको अच्छे से पकाना है। गर्म पानी के अंदर, उबलते हुए पानी के अंदर ये roti जो है अच्छे से पक जाएगी और आपको पानी वाला paratha मिल जाएगा। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। हमने क्या करना है, इसको अच्छे से यहाँ पे पकाना है और इसकी साइड को इस तरह से हम चेंज कर देंगे। ये देखें, दोनों साइड से बेहतरीन तरह से ये जो roti है कुक हो जाएगी और दिखने में आपको ये भी नरम नरम सी लग रही होगी, लेकिन ऐसा कोई सीन नहीं है, बहुत अच्छे से ये कुक हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इसको दोनों साइड से अच्छे से पका लिया है। अब मैं इसको निकाल लेता हूँ एक प्लेट में। तो यहाँ पे प्लेट के नीचे मैंने थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगा दिया था ताकि इसके साथ चिपके नहीं। ठीक है, उसके बाद हमने क्या करना है, इसके ऊपर भी हल्का सा ऑयल लगा देते हैं ताकि हमें Recipe बनाने में आसानी हो। ठीक है, इसको फोल्ड कर दूंगा एक साइड से मैं और उसके बाद प्लेट को कर देते हैं साइड पे। ठीक है, चलें जी, ऑयल लगाने का ये फ़ायदा होता है कि चिपकेगी नहीं आपस में। ठीक है, अच्छे से सेपरेट हो जाएगी। उसके बाद हमने इसको बारीक बारीक लंबा लंबा इस तरह से कट कर लेना है। ठीक है, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसको हम खोल लेंगे। जो बहुत लंबा इस तरह से स्ट्रिप बनेगा उसको बीच में से हम काट लेंगे। ठीक है, तो ये देखिए मैंने इनको तैयार कर लिया है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी कढ़ाई लेंगे अब और उसमें ऐड करेंगे एक चौथाई cup cooking oil, one teaspoon अदरक लहसुन का पेस्ट बिल्कुल फ्रेश। इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे, कड़कड़ाएंगे ताकि इसकी शानदार सी खुशबू आनी शुरू हो जाए और लहसुन की स्मेल दूर हो जाए। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कुछ वेजिटेबल्स। ठीक है, हमारे पास शिमला है, बंद गोभी है और कैरेट है। इन सब चीज़ों को आपने इसी एक ही स्टाइल में काटने की कोशिश करनी है ताकि सारी चीज़ें जो है सिमेट्रिकल हो जाएँ, मतलब एक जैसी हो जाए। थोड़ा सा पकाने के बाद इसमें आपने सिर्फ दो मसाले यहाँ पे ऐड करने हैं, एक वन टीस्पून नमक और हाफ टी स्पून काली मिर्च। फिर आपने इनको थोड़ा सा यहाँ पे भूनना है सब्जियों को और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सॉसेस ताकि शानदार सा फ्लेवर खुशबू आ सके। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम one tablespoon soya sauce add कर देंगे, one tablespoon chilli sauce add कर देंगे और वन टेबल स्पून इसमें हम सिरका ऐड कर देंगे, वाइट विनेगर। ठीक है, और जितनी भी आ, ये रेसिपीज़ होती हैं चाइनीज़, इसमें आपको पता है कि चीनी जाती है। वन टीस्पून इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे, ठीक है। ये एक सीक्रेट है, ये आपने ज़रूर ऐड करना है। इससे ये ओवरऑल Recipe मीठी नहीं होगी, लेकिन इसका जो टेक्सचर है, इसका जो फ्लेवर है वो बहुत रिच हो जाएगा। तो यहाँ पे एक छोटी प्याली इसमें हम केचप की ऐड कर देंगे और इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे ताकि सारी चीज़ें जो है बिल्कुल एक जैसी हो जाए। अब यहाँ पे इसमें हमने ऐड करनी है ये जो हमने स्पैगेटी बनाई है, जो हमने नूडल्स बनाई है, ये आपने इसमें ऐड कर देनी है। इसकी डो के अंदर हल्की सी चीनी और नमक था जस्ट, ठीक है, और कुछ नहीं था। उसके बाद इसकी अच्छे से पकाई करके चलते हैं फाइनल लुक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो मातम खानों में। तो मेरे प्यार सो hand made home made spaghetti noodles तैयार हैं। दुआ में रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ijaz Ansari को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।